तो नमस्कार दोस्तों, दिस इस वाभवत्रिपार्थी, यौल आ वाचिंग आजाग क्लसेज, जैसा कि हमने एक नई सीरीज शुरू की है, पार्टनर्शिप की, और ये प्रॉफिट अल लॉस एप्प्रोप्रियेशन का लेक्चर नमबर टू है, पी अल एप्प्रोप्रिये हों देख रहे हैं, ठीक है, कॉमर्स वालो, जड़ा कॉमेंट करना, कि पी अल एप्प्रोप्रियेशन किस तरह का अकाउंट है, तो बेसिकली ये सारी की सारी चीज़े हमने आपको बताया था, डिसकर्शन की थी, अब तुम्हारी समस्या, प्रैक्टिकल कोश्चन्स को ले जिससे आपको कोई प्रॉब्लम नहीं है, इसमें लोन वगर आपको अभी मैंने नहीं लाया है, जैसे जैसे आगे मैं कंसर्ट कराऊंगा, कराऊंगा, पहले इस क्वेशन को देखते हैं, समझते हैं, और इसके बाद वीडियो को आगे लेके चलेंगे, तो क्वेशन आपक पार्टर्शिप एग्रीमेंट, यह कुछ पार्टर्शिप एग्रीमेंट है, तीन तरह के, त्यार तरह के एग्रीमेंट है, चरहाँ आप स्क्रीन पे उसे ध्यान से देखिएगा और को नोट कर लीजेगा, एग्रीमेंट है, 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 करने के लिए आप पार्टनर्स का नाम सरीता और वंदना है तो चलिए उसे तो कुछ फरक ऐसा पढ़ना नहीं है तो सरीता वंदना जो पार्टनर्स है इनी को ले लेते हैं तो इनकी मंथली सलरी 10,000 और 15,000 है रिस्पेक्टिवली प्रॉफिट फॉर दे यर एंड़ एक्टिस मार्च 2019 बिफोर अबब अप्रोप्रियेशन वह सिक्स लैक ड्रॉइंग्स ऑफ सरीता वंदना वेर 2,002,50,000 इंट्रेस्ट रॉन द्रॉइंग्स वर अमांटे तो 10,000 फॉर सरीता और 12,500 और वंदना, you are required to prepare P&L appropriation account चली तो यह हमें question बता रहा है जिसे हमें बनाना है P&L appropriation से मेरे समझ से question solve करने से पहले जरा साइक उसकी summary बना लेते हैं कि basically question हमसे क्या क्या रहा है क्योंकि starting के questions है कह रहा है सरीता और वंदना दो partners है यह सरीता है और यह वंदना है ठीक है दोनोंने capital लगाई है कितनी सरीता ने 4,00,00 रुपए capital लगाई है और वंदना ने कितना capital लगाया है तीन लाक रुपए 4,00,00 रुपए किसका capital है सरीता का और तीन लाक रुपए क्या है वंदना का capital है अब यह जो capital है यह capital की entry कहीं से भी PL appropriation में होती ही नहीं 11 में भी तुमने किया होगा यह capital सीरे कहां चला जाएगा balance sheet की liability side में दिखाएगा partners के तो इसका PL appropriations कोई मतलब नहीं है लेकिन है इस पर जो interest firm दे लिए क्योंकि मैंने बहुत अच्छे तरीके से पिछले वीडियो में बताया है आपने नहीं दिखाया तो you can go and watch the video that capital partners की capital पर जो interest मिलेगा वो partnership firm देती है और इस case में सरीता और वंदना को 12% के हिसाब से क्या दे रही है interest on capital दे रही है 12% per annum के हिसाब से चलो ठीक है तो सरीता वंदना दो partner है इनका capital हमने लिख दिया इनका interest on capital firm किस percent से देगी यह भी लिख दिया आगे आपको यह बता रहा है कि interest on drawing के अगर बात करें तो interest on drawing question में कितना है 10% per annum के हिसाब से है तो ठीक है interest on drawing हमने निकला interest on capital किस पर निकलेगा capital पे interest on drawing किस पर निकलेगा drawing का amount दिया हुआ है आपको question में कि 50,000 रुपीज प्रॉफिट या फिर प्रॉफिट का 10% ऐसे आप समझो कि प्रॉफिट का 10% या 50,000 रुपीज दोनों में से जो भी जादा होगा वो हर साल पार्टनर्शिप फर्म एक नेक कारे के लिए डोनेट करेगी यानि स्पेशली एवल चिल्रेंड की एडूकेशन पर देगी एक चीज तो यह है तो फर्म के लिए खर्चा होते जा रहा है समझ रहे हो मंतली सैलरी देना है पार्टनर्स को एक तो यह डोनेशन वाला हमें क्लियर करना है दूसरा मंतली सैलरी देना है चलो मंतली सैलरी भी देंगे सरिता बंदना को फिर बाकी सारी चीज़े तो हमने नोट करी लिए और लास्ट में प्रॉफित एक लाइन दी हुई है इडिस दा मोस्ट इंपोर्टन लाइन क्योंकि इसी लाइन से आपको पर्फित है जैसा कि हम पिछले वीडियो में इसको लर्म किये थे कि यह 6,00,00 रुपए बैसिकली आ कहा रहा है यह 6,00,00 रुपए आपका प्रॉफित और लॉस अकाउंट से आ रहा है तो आप अब एप्रॉप्रियेशन एकाउंट बना रहे हैं क्यों बनाते हैं क्योंकि आपन्स को अब हम में profit क्या करना है distribute करना है तो पीए ड़ाल account से 6 लाग रुपए उठाइए और पीएँ अपर प्रूप्रीयेशन में लेके आई आई आपको क्या करना है प्रूप्रेशन से उठाना है 6 लाग रुपए और कहां लेके आना है पोस्टिंग कैसे होगी तो यहां पे आपको लिखना पड़ेगा बाई पी एंडल अकाउंट और ब्रैगट में लिखेगा नेट प्रॉफित कितना है जी 6 लाक रुपए यह आप कहां से लेका है पी एंडल अकाउंट अच्छा ऐसे नहीं आ जाएगा यहां समझ गया है किसलिए होता है यह पी एल अप्रॉप्रियेशन अकाउंट में आप लिख देता हूं ऐसे नहीं पोस्टिंग कर देंगे एक्चली यह जो हम अकाउंट बनाते हैं यह एक लजर अकाउंट यह एक लजर अकाउंट ही है लजर अकाउंट में जो भी पोस्टिंग होगी यह कहां से होगी जर्णल एंट्रीज के थुरू होती है यह तो तुम नहीं 11th में पढ़ा ह तो General Entry के बाद ही ये Posting यहाँ पर की जाएगी, General Entry इसके लिए बन जाएगा P&L Account Debit, Profit and Loss Account Debit to P&L Appropriation Account, कितना रुपए? 6 लाक रुपए, क्योंकि 6 लाक रुपए ही क्या है? P&L Accounts रिठाए और P&L Appropriation में लाकर Transfer कर दिया, तो this is the General Entry, P&L Account Debit to P&L Appropriation Account अच्छा, इसका भी तरीका है, आपका भी रटना मत, समझ जाओगे तो बैतर है, P&L Appropriation, General Entry का है? P&L Account Debit to P&L Appropriation, Leisure का रूल होता है, आप अगर P&L Appropriation बना रहे हैं, और P&L Appropriation यहाँ पर क्रेडिट है, तो आप इस 6 लाक रुपए को amount को उठा के credit side में post कर दो, P&L Account Debit to P&L Appropriation Account, General Entry है 6 लाक की, आप account बना रहे हैं, P&L Appropriation का, P&L Appropriation यहाँ क्रेडिट हो रहा है, तो यह 6 लाक रुपए उठा के यहाँ पर पोस्ट कर दो, चीक है, बात सौन में आ रही है, यहाँ पर, लेकिन नाम किसका आएगा, दूसरे वाले account का आएगा, क्योंकि actually यह amount जो है, वो दूसरे account से उठा के आपने post किया, उठा के वहाँ से post किया, तो नाम आएगा P&L Account का, और amount आएगा, यह credit side वाला है, जो P&L Appropriation है उसका, क्योंकि हम बना रहे हैं यह account, 6 लाक रुपए यहाँ पर पोस्ट कर दिए, और एक बा profit लाओगे नहीं, तब तक तक तुम partners को कैसे यह सारे expenses दोगे, यह भी तो सोचो, तो चलो, मैंने यहाँ पे कर दिया, 6 लाक रुपए हमारे पास profit दिख रहा है, अभी form को क्या-क्या देना है, तो पहला point हमने clear किया था, कि इन partners को interest देना है 12% के आप से, कोई दिक्कत नही capital, एक हो गई सरिता, S, एक हो गई वंदना, V, दोनों का अगर निकाल लेंगे, तो आपको पता ही है कि 4 लाक रुपए अगर, इसका सरिता का capital है, 12% divided by 100, तो निकाल देंगे, 12% जागा, 48,000 इसका, और 36,000 वंदना आगा, कैसे 36,000, 12 into 3, बारत यह 36,000, इन दोनों को हम जोड देंगे, यहाँ पर, 84,000 का यहाँ पर, इंट्रेस्ट्राइब क्यापिटल आएगा, दूसरी चीज़ क्या है, आपको डोनेशन देनी थी, अगर आपको याद हो तो पहला पोइंट, या तो 50,000 रुपए और या तो प्रॉफिट का 10% जो भी जादा हो, प्रॉफिट कितना रुपए है, यह point समझ में आया, कुछ ऐसा खास नहीं था, monthly salary देनी है, to salary, सरिता और वंदना, यहाँ पर mistake न करिएगा, क्योंकि हम account एक साल के लिए बनाते हैं, और अगर salary monthly है, तो salary को हम into 12 करके निकालेंगे, monthly salary कितनी है, सरिता की, 10,000 और वंदना की, 15,000, तो 10,000 into 12, 1,20,000, और 15,000 into 12 हम करेंगे, तो basically हमारा amount है, वो आएगा, 1,80,000, 1,80,000, इसको हम अगर जोड़ दे, तो basically हमारा amount है, वो salary का कितना आजाएगा, 3,20,000, salary दे दिया, donation दे दिया, interest on, capital हमने दे दिया है, PL account का हमने profit में लिखा हुआ है, अब आपको देना है interest on drawing, interest on drawing का concept क्या था, interest on drawing का concept यह था कि partners जो ही वो क्या करते हैं, firm से पैसा निकालते हैं, तो जितनी समय के लिए वो पैसा निकालें, उतने समय के लिए वो firm को interest पे करते हैं, यहाँ पे 2,00,00 रुपए किस ने निकाला, सरिता ने, और 2,00,00 रुपए किस ने निकाला, वंदना ने, कितने percent का interest on drawing है, 10% का, लेकिन ख्याल करिए न, ठीक है, अगर drawing में, बड़ा golden line में बोलने जा रहा हूँ, अगर drawing में, ठीक है, आपको दिया हुआ है, क्या दिया हुआ है, कि कितने date को निकाला, किस date को पैसा निकाला, तब तो आप उस date से लेके, और 31st March तक, या जब तक वो पैसा निकाला है, त date ही नहीं दिया है, कि कब से कब partner निकाला है पैसा, तो एक rule याद रखिएगा, जो partnership form का rule ये है, कि partners को 6% के हिसाब से interest pay करना पड़ेगा, अब यहाँ पर तुम कायदे से देखो, तो कोई ऐसा date नहीं दिया है, कि partner ने किस date से किस date तक पैसा निकाला है, तो यहाँ पर 6% के इसाब से partners को interest pay करना पड़ेगा किसको form, अब partners को pay करना पड़ेगा form को, तो form को तो basically interest मिलेगा, और अगर form को मिलेगा, तो basically form के लिए फायदा है, तो यहाँ लिखेंगे by interest on drawing, ठीक है, सरिता और वंदना, ठीक है, तो 2,00,000 का 10%, कितना हो जाएगा, 20,000, और into 6 by 12, करके मैं बता देता हूँ, 2,00,000 into 10% upon 100, यह तो basically percentage है, लेकिन in absence of any information, interest on drawing will be calculated on the basis of 6 month duration, तो यहाँ पे अगर आप निकालेंगे, को 10,000 का amount आजाएगा, सरिता का, और वंदना का मैंने निकाल के रखा हुआ है, तो यह amount आपका आजाएगा, 12,500, इसको आप जोड़ देंगे, total आजाए पर ज्यादा आ रहा है, 6,00,000, और 22,500, जोड़ोगे तो 6,00,000, 22,500, same amount यहाँ उठा देना है, तुम्हें रख देना है, 6,00,22,500, यह total firm का profit का balance है, इसमें से firm ने क्या-के expenditures की हैं, donations में पैसा दिया, salary दी partners को, और उन्हें interest दिया उनके लगाए हुए capital पे, तीनों को हम minus कर देगा, यह इस बार profit का amount है, जो partners को distribute होगा, यह होता है, PL appropriation का पूरा एक summary, और लिखेंगे क्या नीचे यहाँ पे, to profit distributed to partners, कौन S और V, तो 6,00,22,500 में से 84,00, 60,00, और 3,00,000, minus करोगे, तो तुम minus करना, मैंने करके निकाला हुए, वो amount आएगा, 1,78,500, और 1,78,500 को आपको क्या करना है, distribute करना है, बात समझ में आ रही है, और distribute कैसे करना है, तो जरासा एक चीज मैं आपको बता दू, profit का distribution यहाँ, partner जितना capital लगा है, उस ratio में होगा, question पड़ो उसमें दिया है, उस ratio में होगा, तो सरिता ने लगाया है, 4,00, और वंदना ने कित 3 आएगा, यह profit will be distributed in 4 इस्टो 3, तो 1,78,000 यहां मैं करके बता देता हूँ, 1,78,500 into 4 by 7, और 1,78,500 into 3 by 7, आपका जो amount निकाल के आएगा, वो आएगा, सरिता का 1,2,000 और वंदना का 6,500, ठीक है, यह total profit आएगी, तो आप इसको distribute कर लिए, ओके?